तो दोस्तों आपको बता दें कि 28 जनवरी को जो है संपत्ति नीलामी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। यदि संपत्ति नीलामी होगी तो दोस्तों तभी जाके उनतीस से भुगतान स्टार्ट होगा। दोस्तों आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगा दिया है और इनका जो सुब्रत राय साहब हैं, सहारा के हेड मैनेजर यानी कि चेयरमैन जो सुब्रत राय साहब हैं, इनकी संपत्ति की जांच चल रही है। तो दोस्तों बगैर जांच के अलावा जो और इनके और अकाउंट में जो है वो अन्य माध्यम से होल्डिंग बना के रखे हैं ये पैसा, वो सब पैसा तो नहीं आ सकता है। लेकिन दोस्तों इनकी सौ करोड़ की संपत्ति है जो वो नीलामी हो करके और अब जो है भुगतान हो सकता है दोस्तों, क्योंकि आपको बता दें अब तो जो है धरना प्रदर्शन भी चल रहा है दिल्ली के जंतर मंतर पे। तो दोस्तों आपको बता दें कि हर जगह तो आंदोलन चल ही रहा था और धरना प्रदर्शन भी चल रहा है। तो क्या इनका संपत्ति नीलामी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? यदि होनी चाहिए तो आप लोग सपोर्ट करिए कि हाँ मतलब संपत्ति इनकी जो है नीलामी हो करके और उसके बाद फिर भुगतान। अब तो जो है चुनाव भी आ गया है, तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपको बता दें कि यदि आप लोग एकजुट होकर के आवाज़ नहीं उठाएंगे तो भुगतान रुक सकता है। लेकिन दोस्तों आपको ये भी बता दें कि भुगतान रुकने का कोई चांस नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगा दिया है कि हाँ मतलब ये जो है पहले इनकी संपत्ति नीलामी हो। और जो प्रधानमंत्री लोकसभा में उठाए हैं कि हाँ ये क्या मजाक बना रखे हैं और ये हर जगह जो है डेट पर डेट डाले जा रहे हैं, भुगतान नहीं कर रहे हैं। और ये हमारे सहकार मंत्री सीतारमणियम और निर्मला सीतारमणियम और वित्त मंत्री अमित शाह जी ने भी बोले हैं कि हाँ मतलब पहले तो भुगतान हो जाना चाहिए तभी जाके मतदान होगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि कई कई जगह तो भुगतान हो रहा है, लेकिन जो है अभी वो कंफर्म नहीं हो रहा है कि किस जगह हो रहा है, कितना हो रहा है, कितना नहीं हो रहा है। तो दोस्तों आपको ये भी बता दें कि हाँ पहले भुगतान और उसके बाद फिर मतदान। तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी यदि अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है दोस्तों, आपको बता दें कि रियल न्यूज़ है।